हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। तो दोस्तों, आज आपके साथ बहुत ही उपयोगी और अच्छी टिप्स शेयर करने वाली हूँ। आप इन टिप्स का उपयोग करके कम समय में आसानी से काम कर पाएंगे और साथ ही पैसे की भी बचत कर सकते हैं। टिप्स नंबर वन है, हलवा को टेस्टी बनाना है तो सूखी चीनी की जगह चाशनी बनाकर डालें, इससे हलवा खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। टिप्स टू है, खाना खाने के बाद पेट में यदि भारीपन महसूस हो रहा है तो पुदीने के पत्ते को पानी में उबालकर पी ले। ऐसा करने से पेट का भारीपन दूर हो जाएगा। टिप्स थ्री, यदि चुकंदर का छिलका को अपने चेहरे पर लगाकर थोड़ी देर के लिए मसाज करेंगे तो आपके चेहरे पर अच्छा निखार आएगा। टिप्स फोर, चेहरा पर निखार लाना है तो रात को चेहरा पर कच्चा दूध लगाए, इससे चेहरा साफ होगा और निखार भी आएगा। टिप्स नंबर फाइव है, सरसों का तेल यदि आप बाल में लगाते हैं तो बाल मजबूत होगा और जल्दी सफ़ेद नहीं होगा। टिप्स सिक्स, ढोकला को अगर टेस्टी बनाना है तो ढोकला बनाते समय थोड़ी सी पिसी हुई काली मिर्च डाल दे, इससे ढोकला का टेस्ट दोगुना बढ़ जाएगा। टिप्स सेवन, प्याज काटते समय आंखों से आंसू आने लगता है तो ऐसे में आप आधे घंटे के लिए प्याज को फ्रीज में रख दें और फिर फ्रीज से निकाल कर जब आप प्याज काटेंगे तो आंखों से आंसू नहीं आएगा। टिप्स एट, सूखी सब्जी जब हम बनाएं तो उसमें किचन किंग मसाला डाल दें, इससे सब्जी का टेस्ट बढ़ जाएगा और खाने में टेस्टी लगेगा। टिप्स नंबर नाइन, अंकुरित अनाज को फ्रीज में रखना है तो उसमें एक चम्मच नींबू का रस डाल दें। ऐसा करने से फ्रीज में बदबू नहीं आएगी। टिप्स टेन, हमें आंवले का मुरब्बा खाना चाहिए क्योंकि आंवले का मुरब्बा खाने से हमारे शरीर में विटामिन सी की कमी नहीं होगी और हम स्वस्थ रहेंगे। टिप्स एलेवन, अगर हमारे शरीर की हड्डियों में कमजोरी महसूस हो रही है तो सोयाबीन खाएं। आप सोयाबीन की सब्जी या सोयाबीन से बनी व्यंजन खाएं, इससे हड्डियों की कमजोरी दूर हो जाएगी।
टिप्स ट्वेल्व, अगर आप कुकर में दाल बनाएं तो चार से पाँच बूंद सरसों का तेल डाल दें। ऐसा करने से कुकर की सीटी देते समय दाल कुकर से बाहर नहीं आएगा। तो दोस्तों, यह सारे टिप्स आपके लिए बहुत ही उपयोगी है। आप इन टिप्स का उपयोग कर खाना को कम समय में टेस्टी बना सकते हैं और खुद को स्वस्थ रख सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिए, नोटिफिकेशन को ऑल कर ले ताकि मेरी सभी वीडियो आपको आसानी से मिलती रहे।